स्राम्ट तर्माइट पित्रवू कमदान दातना दिश्वंभरवू इजबरवू दुग धर्म पाद्रवू दंदरे जमक्तिय करवू करना भतान दिश्वंभू पुचकल सुभरारता केशदी छेनम जाठ्रू दुगतरवू धन्बापको ध्रोष्ट। चर्णमय वयस्माश शकंध भी अस्त थास्तौ। अम्यदुगन शकम्यम् जातिया दार्म्यम् ओम् नम्हकरम हुन्शाष्वादित चरनकमल चिनमकरन्दाया अख्तनमाः श्वासाया श्रियाम श्वादित पाकिशा जश्यबदने लक्ष्मिर जश्यचवक्षशी जश्यास्ते पेश वेतं श्यम्यम् गुष्वसर गविषर गादिन इनवा लक्षान लक्षितं जए श्री रूप्षनात अनभट रखनाथ पारगट दास रखनाथ जए श्री प्षानिक दिचरन बंदन जाहित ज़िदना सधिस्ट्र गुष्वण भांच्य कल्पतरो जःष्य कृपासंडु देवचब रखनाव नाम पाव नेजों वैष्ण बैद्धों नेजाए श्री कृष्न चेतन्य महा प्रभू की, स्री अद्वाइट प्रभू की, स्री गदाधर प्रानात की, स्री बास पंजित की, स्कल आचार चरण की, रज़डानी राथार आभी की, स्री लाडली लाल की, श्री ग्रंट भिहारे भिहारमी शरकार की, श्री पंदित वाबाजी महराज की, श्री भागवत निवास की, श्री बंदा मनधाम की, जे जे श्री रारे विता नो नहरी नुट नहीं। परनमंदन ले, अकारन करुना रोना ले, स्री गुदान महाप्रप्थी मुर्पी दुपा सेंड़, गिलाग कुस्मांजली के मालतिं से सक्षन लावका से उसत्ता के लाज़, गिलाग कुस्मांजली असलोक संख्या सत्रम्तर, इस्फीत स्वान्तं कयाचिक सरभ मचरेडा माडई दरोद्य, नाना पुष्पोर भुण्जा भल निकरल सक्के किक्षप्र पंचरी, सोत्कंप्यम्रच्यमानह प्रितरुचिहरिलोत् फुल्लमंगंगंत्या, स्वाविन्याकेश पासर कि मुवर्नने नानंदनु उचेई विदाता। कल स्रिल्रवनातास वस्वाने किसोरी जी की शिंदार किये थे, भेष रसन किये थे, आज आचार चरण किसोरी जी की केष रसन करे, केष केष रसन करे, जो प्यारी स्याम सुंदर प्याजी के स्रिंगार कर रहे थे, तो कोई सक्षी प्रफल मन के साथ सिग्र जो कुछ भी सामगरी क्यों सकता नहीं हो देने लगी, उसमें खिले हुए पुस्प, फुस्ट गुंजा खल और सुंदर मोर मयूर, मोर पंग, उनसे श्रिकृष्ण मनोहर भाव से उन बस्तों को देख करके चेस्टिट हो रहे हैं, स्वामनी की खेस पास की रचना श्याम सुंदर करते है। प्रियाजी आपका वह सुन्दर केश पास नेरे नित्रों को अध्यन प्यारे है। प्यारे से हम सुन्दर देखे केश को बहुत प्रेम से समारते हैं। अब उन केश के असपर्स करने मात्र से ही श्री कृष्म का शरीर पूलकीत हो जा रहा है। और प्रियाजी भी बिमोहित होती जा रहा है। यह केश पास की रचना ठाकुल जिक्का रहा है। यह आचाज के हिर्दर में यह लीला स्फुरन हुआ है। श्रीजर रवनाचा सुस्ना में। कुंड के दीर पर प्यारे स्याम सुन्दर, किशोरी जी की वेश रचना कर रहे हैं। और उस समय उस सेवा में सेवा का सुख अस्वादन कर रहे हैं। उनके अनुभूती के प्रशाद स्वामरी को ठूब सुन्दर के ससर्या है। हम लोग देखते हैं निकुंज लीला में यह सेवा बहुत जगा है। भागवत में ही जब भद्वान स्री कृष्णा रास को छोड़ कर गए। जब प्यारे स्याम सुन्दर अनंत कोट ब्रेज जीवतियों के साथ निरित्य कर रहे थे। तो निरित्य करते करते कुछ गोपियां और अपने को सबसे अधिक भाग किसालिश समझने लगे। और मन के विचार करने लगे कि इस तीनों लोपों में हम लोगों से सुन्दर कोई देंगी। क्योंकि साथ-चाथ स्री कृष्ण हमारे अनुकूल हो गए। इसलिए में गरवित हो गए। थोड़ा कुछ गोपियों को अंकार हो गए। और गवाधा रहने उन गोपियों के साथ स्री कृष्ण के लीला को देहकर मानवत्ती हो। इसलिमत भागवत में। तासां ततसव भगमदम विच्छ मानं चकेशवः प्रसमाय प्रसादया तत्रिवांतर दियत। भगमान कभी यह नहीं देखना चाहते कि हमारे भक्त की हुद्य में अंकार पनप रहा हो। चाहें किसी द्रकार का अंकार हो। धन का, जूप का, जववन का। यह भक्ती का भी अंकार भूद खतरनाग होते है। मैं सादक हो। मैं अपने भक्ती के बल से श्री कृष्ण को अपने बशन कर लूँगा। इस साधना भीमान भी साधक को नष्ठ कर देता है। अगोपियां तो सधार हैं नहीं, वे साधक नहीं शिद्ध हैं। रमा रमन भगवान स्रीहरी के साथ बेलोग निर्थ कर रही है। भिलास कर रही है। भगवान भी उनके साधना मुल्खूल हो गए है। लेकिन अशर्ज की बात है कि किसी गोपियां को एक पता नहीं कि स्रक्ष्ण दूसरे के साथ मोई। और गोपियों को लग रहा है था कि इसमे क्यों मेरे साथ, जितनी गोपियां उतने कृष्ण, गोपियों को अपने सवभाग उपर थोड़ा घर्वित हो देगा, अमकारी हो, तो भर्मान तो सब की हिरदय में लाते हैं, जब देखें कि तासां तक सवभग मद्व, इन गोपि सवभग मद्व हो गया है, यहां तक कहने लगी कि इस तेनों लोगों में हम लोगों जैसे भर्मिशाने कोई नहीं है, साक्षा श्रीहरी हमारे अल्गूल हो गया है, हम लोग जो कहती हैं वही करने के लिए जया है, जो सादन से दिब्रदी गोपियां थी उनको तो अहंकार है, यह भक्ती भी पचता है, भक्ती को समालना पड़ता है, हम लोग जो गचार देज भजन करते हैं तो थोड़ा हमकार है, सोहा लिख है, एक सादारा अंधान से लोगों को हमकार हो जाता है तो भक्ती जिसकी इद्रदेल में आ जाए, तो उसको भी तो पचाना बड़ा प भक्ती का अभास आता है, तो अपने आप शरीर में और प्राकृत बून आने लगते हैं, तो लोग सोचता है कि अग तो हम सिद्ध हो गए, जगात जगत में शवर्य अगर अपने पचार चारव कर देता है, तो इन ब्रज गोपियों, गोपियां तो सधारण नहीं है, करते हैं मैं बिल्कुल ठप गई, मेरा पईर अब काम नहीं कर रहा है, तो भगवान पईर दबाने लाए, बिल्कुल अनकूल हो गया है, कोई गोपि कहा रही है कि हमको बहुत गर्मी लग रहा है, तो भगवान अपने दुपट्टा से पंका झेल रहा है, किसी की जो जो कह करते हैं, भगवान हमारी अपूरा करते हैं, इसी तुछ कामनाओं के पोर्ती के लिए हम लोग जन्म जन्वान तर तक ठकुल जिसे दूर पड़े हुए, भगवान जब देखे कि इन गोपियों में सौभग मध हो गया है, और राधारानी अचानक मृत कर रही थी और उनकी तो प्रियाची थोड़ा रूठ गई, मान करने, तो उसी समय भगवान श्री कृष्न रूठ करके राधा जाने राधा छड़ करके चलिए, तो गोपियों के मान को प्रस्मन करने के लिए और किस्वरी जी से कृपा प्राप्त करने के लिए तत्रई वांतर धीयत, ऐसा और भगवान अंतरहीत हो गए, अंतरहीत दो काम करने के लिए हुए हैं भगवान, एक तो राधारानी की खिपातात करने के लिए और दूसरे जो सौभग के मद से मतवाली गोपी हो गई है, उन लोगों का प्रस्मन करने के लिए, यहंकार चोड़ करने के लिए, भगवान तो उस समय जब राज छोड़कर के गए हैं और राधा माधों की जो दिट निकुंज की निला हुई गया लागा है उसी लीला में बहुत प्रकार की निला हुई है उसी बीट का जो समय है उसी से महावाली या केली माल इसर गुरंच की रजना भुण है तो थोड़ा जो मिलन भुणा है तो उसी में भगवान श्री हरी ने कि प्रियाजी के साथ जो राधा माधों की निलिकुंज की निला है वही से उसी लीला से गित गुविन टाड़ा हो गया रहा केल जा भागत में है और एक गित गुविन में है मेभाईर मेदुर मंबरं बनभुवश्यामस्तमालत द्रुमय नक्तम भीरुरयं तमेवत दिदम राधे ग्रियंप्रा इत्यम नंद निदेश इतस्चलितयों प्रत्य ध्वकोंजत द्रुमं राधा माध बयोर जयन की जमुना पूली रह होते लए जमुना के पूलीन पर आइकांतिक जो क्रेड़ा हुई है जिसको रशित महापरुस लोग जिस रश का स्वाधन करते हैं वहाँ पर स्ठाकुर जी ने प्रिया जी के साथ लीला किये तो उस लीला के बहुत सी लीला है जिसको महावानी को पांच भाग में बाता गया है तो उसमें एक यह भी लीला है जो आज रगुना अजास दुस्वामी याद किये भगवान जमुना जी के तर्ट पर अपने से पुस्प चैन किये भागवत में है पुस्प चैन किये अब पुस्प खोजते-खोजते जब पुस्प नहीं मिलता है तो भगवान चटक-चटक खुद करके पुस्प को तोड़े हैं जिसमें उनका पैर धस गया है जो गोपियों को खुरते-खुरते आई हैं तो गोपियां कहीं हैं जी भारा कांतत से काम नहीं है प्रिया जी को कंधे पर चढ़ा करके भी पुस्प तोड़े हैं आईसा सिर्वत भागवत मिलता है अत्राव रोपिताहा कांता कुस्प हेतु महात्मना हा। इस सुकुदेव जी की बदना। क्रिश्म को महात्मा पाएं। क्रिश्म कौन है महात्मा। परिचित कहीं संकार न कर दे कि किसी इस्त्री के चोटी में भूल गूतने के लिए सरी कृषन स्टक Cटक कुद करपे कुछ करते हैं यह कामी मद भे जरी अइससा है को आंसे महातमा कालता है जिसका मन अपने स्वरुख से कभी इधर द्रम नहीं है ऍरन छी कृषन का मन आतमा राम है अपने से अतरिक्त कही जता है राधा रामी नहींध कोई और नहीं करने ही उल्क जल लीके जाय हो । तो स्री कृ nutri का मन जले राधा रामी नहीं है, अध्या मन कोई पर त्रणा आतर है UC हे काम तो बातलियर नहीं। गुपियां कोई दुसरा नहीं, राधा राने के उतकर्ष को बढ़ाने के लिए अनत्त को टिबली बोगी है. तो यहां पर अत्राव रोपिता कांता पुस्प हेतुर महात्मा ना, यहां पर महात्मा स्री हरी ने अपने कांता को बैठा करके पुस्प चन किया, क्या किया है तो केशब प्रसाधनम त्वत्रव, अत्रव, केशब प्रसाधनम यहां पर स्याम सुंदर ने खुप सुंदर चोटी गुथ है. प्रियां जितना सुंदर चोटी गुथने आता है उतना किसी को नहीं आता है, तो सुंदर. एक एक केश को प्राण किस्मान मानते हैं गारी साथ, केशब प्रसाधनम पत्र कामिन्या कामिना खृत्त, यहाँ पर सुपदेव जी कहते हैं, उस कामी श्रीकिष्ण ने अपनी कामनी के खेश में चोटी, मेडी कृती, देखिए अब काम सब्द का आर्थ सधार्ण नहीं है, यहाँ संसारिक द्रिष्टी वाला काम नहीं रहा है, वहाँ स्याम सुर्णर ने तानी चूड यताम कांता उपमिष्ट निधर्द हुआ है, चोटी बुथते हैं तो चोटी में बेला चमेली के पुस्प बीच-बीच में बुथे हैं स्याम सुर्णर, जिसको देख करके प् अरिया जी प्रसन्न हो गया भगवान के उस लीला को देख करके भगवान की चूटी में बिल्कुल इस केस को कंगी करने में बहुत सतर करना पड़ता है, बहुत सतर करने तो केस तूटी जाए है, मन जानकि इस तिर जिसका नहीं है और केस प्रशादय नहीं कर सकते हैं, केस एक केस टूटे नहीं और को अच्छा से, श्रीक विष्ण को ही आता है केस है, और किसी को नहीं, चंचल भ्यक्ति ये शेवा नहीं कर सकते हैं, केस का चंचल आजू नहीं कर सकते हैं, बहुत इस्तिर से हैं, तो ठाकुजी ने तालिक चूड या तार, श्याम सुंदर खोब सुंदर बेड़ी उठी, प्रिया जी इस लीला को देख करके बहुत प्रसन हो करके, क्या करें, तो प्रिया जी पारितोसी कुछ देना है, तो प्रिया जी चाहती है, क्यारी श्याम सुंदर से, इसके बदले में उनको मैं पूछ दूँ, क्या दूँ, तो आलिंगन, आलिंगन क्या है, अपने आपको देना, जब साधर भगवान देख रहे हैं, कि मेरे पास अपूछ नहीं है, तो आलिंगन मैं अपने आपको देगी है, अब स्रिकृष्ण किसी भग्त को अपना पीछ आपको देखाने के लिए भग मुझ देते हैं, लेलो, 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 इसको लेलो, भग्त कहता है कि मैं नहीं हमें नहीं चाहिए, हमें धन चाहिए, ना जन चाहिए, ना कभिता चाहिए, रभए कुछ चाहिए, तो भगवान सोचे है, मैं क्या दूँ, तो उसको आ आप आलिंगन करते हैं आप तुमकों दे, यह सिठाकरजी ने धुरुप आलिंगन किया, अन्मांजी को आलिंगन किया, आलिंगन उसी को करते हैं, जिसके कुछ भी लेनी की चन्त, उसी को दे, एक तुलसी पंजरी देख रही है, श्यामसुने, राधा रस्वधा निदी में अचा चंकते हैं, खेना किनागर बरे नडपदे निपत्या, संप्राथि तैक परिरंभर सोच वाया, सब्भुवि भंगमति रंग निदेक दाते, श्री राधिके नहीं नहीं ती गिरहस्णों नि, मन में है इच्छा, लेकिन प्रियाजी मना करते हैं, यह बामता है, रस्पों उत्कस वढ़ा दे, जितनी बामता है, प्यारी स्यामसुन्दर क्या करते हैं, कि हे राधिके, के नापी नागर बरेड पदे निपत्या, कोई नागर शिरोमणी को मैं देखा, कि आपके चरण मे बीर करके, प्यारी स्यामसुन्दर कुरियाजी के चरण में गेर करके, पदे निपत्या, और पर बीर करके सम प्रार्थिते हैं, प्राथना करते हैं, क्या प्रार्थना करते हैं, तो एक परिरंभुत्सवा है, एक बार हमको परिरंभन देखा, आलिंगन देखा, परिरंभन क्या है तो । रसयुक्तों की एक प्रबु का उत्साव किसको प्राथ्त होता है जिसको शंसाल की सीक्राद की चाहएं दन धान जान अरे अबने लगों किसी प्रकाद की वास्त स्ट और रहेगा है तो कि अरवन तो यहां पर आचार्च कर चरण कहते हैं कि मैं देखा परिरंभ रसोत सवाया अतिरंग करने लिया, प्रिया जी उस रस को आनंद कर आत्म, जान करके पहली आनंदी जोगी, अश्याम सुंदर प्रिया जी के चरण कमल पर गेड़ करके बार बार प्राथना करते हैं, प्रिया प्रिया जी की इच्छा है, कि यह स्री कृष्णा है, निश्वार्ती है, इसको पास किसी प्रकार का स्वार्ती में है, सेवा ही जिसका लक्षा है, सेवा के अतृत्र कोई चार्ण है, स्याम सुंदर प्रिया जी की सेवा करते हैं, तो यह नहीं सोचते हैं कि सेवा करते हैं, कि विश्वा करते हैं। विश्वा करने कीमर प्रियाजी जानती है। और कोई जानता है। थोड़ा-थोड़ किश्ण भी जानते हैं। पूरा दो नहीं जानते हैं। तो देखी प्रिया जी कि इचाहते हैं तो सब गुरु मनंगमति रंग निदे कदाते श्री राधिके नहीं नहीं तिगी रष्णोई तुझ्जी मन्जरी देख रही है कि प्यारी से आप सुन्दर चरण पर गेर करके एक बार परिरंभन की आचना करते हैं और उस रष्ण का स्वादन प्रिया जी मनहीं मन करके सब गुरु रिभन्ग मतिरंग निदे कदाते लेकिन मूर से क्या करती हैं नहीं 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 इतिगिरह कदा से लोगा यह कितना मिठा सब्द है उस सब्द को मैं कब स्रावण करोंगी यह स्री रगनादास अश्वादन कर रहें ऐसा रस है कब-कब मुझे मिलेगा रधापुन के तरफ पर श्री रगनादास अश्वादन कर रहें लीला नितमीरंत बढ़ा रहे हैं हमेशा परिवर्ति तो लीला है राधार रारी कावन हैं तो मादनाक्ष्य महाभाव की सुरूपा महाभाग्वती राधा महाभाव सुरूपनी प्रियाजी के मन को खीच रहे हैं कौन को शाम सुदर श्याम सुंदर अपने बिवहार के कारण स्वामनी को संकोच ने डाल, देखिए प्रेम है ना, प्रेम में प्रेम है जो नित निरंदर बढ़ता रहते, प्रेम तो कभी भढ़ता नहीं है, अमिशन अनवरत बढ़ता है, अब प्रेम में संकोच नहीं है, ये प्रेमी संकोच न स्वामनी की चरण में संपूर रूप से बिख रहे हैं। नागराज स्वामनी की चरण पकर करके एक बार परिरम, उच्छो दाद करो कह करके बार बार प्राथना कर रहे है। मन कितना भाव है, कितनी कातर्टा है, चरण तल में पड़े हैं। यह राधा के प्राण बंधू है। और श्याम सुंदर चरण पर वीर करके प्राथना करते हैं। कि है प्रियाचु, मैं आपके लाइक नहीं हूँ, क्यों नहीं हूँ, तो आप प्रेम की समुद्र महा हैं। और मुझ में प्रेम का एक लेस भी नहीं। प्रेम जिसके पास रहता है, वो सरता है कि हमारे पास प्रेम नहीं। जो कहता है मैं प्रेमी हूँ, प्रेमी हूँ, प्रेमी नहीं। प्रेम का इसी स्वर्यू, अश्याम सुंदर प्रियाजी से कहते हैं। हे प्रिष्भानु राजनन्दने, हे यतुध प्रेम रस सुधानिधान, गाय चराता बन बन भटकूं क्या समझू मैं प्रेम बिदान। आप तो अतुम प्रेम संपत्ती की अधिष्ठात्र देवी है। संसार में जितना प्रेम दिखता है इस जगत में इसकी अधिष्ठात्र देवी प्रियाजी। खुते में, बंदर में, दिल्ली में, चीट्री में, मनुष्य में, देवतार में, जितना प्रेम दिखता है, यह प्रेम की अधिश्थाक्त्री देनी प्रियाजी किसे हो जीए। और मैं भला प्यार क्या जानता हूं। मैं तो केवल गईयों के पीछे हीओ हीओ करते सपना जीवन गिदाया। गाय चराता बलबल भटकू। क्या समसों मैं ट्रेन गिदा अनाडी लड़कों के साथ। ग्वाल बालकों के संग डोलूं, खेलूं सदा गमारू खेल। हम हमें सब गमारू खेल करते हैं। अप्रेम सुधा सरिता तुमसे मुझे तब्त धूलिका कैसा में। आप तो रस की सागा में, रस सबुद्र, आप मैं सुखा गरम बालूं। तो मेरा और आपका मेल कैसे हो गया। आप ही कृपा करके हम पर कृपा करती हैं। हमको कृपा करके अपना सेवा का सुख दे देती हैं। तो इससे तुम्हें बिल्कुल रिणी हो गया। मैं अनधिकारी। मैं आपके सेवा के लायक नहीं। लेकिन आप किपा की सबुद्र हैं। रस सबुद्र हैं। लेकिन मन में बार बार ये विचार करता हूं कि जो इक करुआ की हैं आप मेरे उपर इस करुआ का सोध मैं कैसे करूँ। कैसे रिण का सोध करूँ मैं नित्य प्रेमधन का कंडाल। तुम ही तया कर प्रेमधन दे मुझे को करती रहो नियाल। विद्या पती जी का प्द है। तुम अपने गोण से भले हम पर किर्पा करूँ। लेकिन हमें तो कोई जोगिता नहीं। हमें तो कोई ऐसी बस को दिखता नहीं कि आप हम पर किर्पा करती हैं। अपने क्रेम देती हैं या सेवा का स्वोसर देती हैं। यह तो आप रिपा करके हमको दे देती हमें कोई भूड़ देती। आप ही दयालू है। इस प्रकार से आम सुन्दर प्रिया जी की चरण पर बीर करके बार बार प्राथना कर रहा है। एक बार मुझे आना देती। क्या है अधिय वस्ती। प्रिया जी का समीप्रिया अधिय वस्ती श्प्तार श्भामनी के मनुवर कान्थ में शुदफ स्री लागने। श्याम-संदर क्या कर रखे प्रिया जी की चोटि उतना। कितने उदे की छोटी पुतना, पहर निम्हावर लगाना, प्रियाजी के एक एक विलाओं को तक्त चीत से श्री कुष्णी कर सकते हैं, फिर भी इच्छाम सुन्दर कहते हैं, आपकी क्रिपा हैं, आपकी क्रिपा से ही संभव हो सकता है, एक परास्परिक भाव, दुरुच प हो मनरूपम केली, एक परस्पर दुमँ एक दूसरे पर अपने चरण पर गेर करके प्राथनाय करते हैं, ब्रिंदा बनांतर निकुंज, ब्रिंदा बनांतर नवकुंज, तल्लीन पीत विटनम चकासते हैं, रधा Шुधा निधि में आचाल-चरण कहते हैं, एक ब्रिंदा प्रियालाल का यह परसकर धिव बिखार है, यह नवी निपूझे थैं, बिखार करते हैं, अचानक मुन में आता है कि यहां पर पिड़ा करना है, तो सकी मंजरियां तदकाल वहां नौ निल्मित निकुझे बना देती, अब प्रेवरस निवाग में उसेश समोहन रुपी जुक्त नील पीत, प्यारे लाल के बिंदावन क्या है नील पीत, ख्रिया लाल के अत्रिक्त कोई है नील है कि पीत है, पीत है कि नील है, प्यारे है, ख्रिया है, यह ही, यह मंजरिया देखती है, लीला से स्वामने की त्रिक्ती नहीं होता है, यह प्रेम कभी त्रिक्त होता ह प्रियाजी निड्रंतर बढ़ता रहता है, इसमें त्रिप्ति नहीं हो रहे है। प्रियाजी लीला में स्वामने की त्रिप्ति नहीं हो रहे हैं। श्याम ठीक ठीक से उस रस का अस्वादन नहीं कर पा रहा है। श्याम प्रिया जी के उस रूप को देख करके सड़ा मन मन मुश्कुरा देख है। हसी का पुरह विकास नहीं है। पुरह बार बार झाल देख है।